हलो फ्रेंड्स आज के इस वीडियो में मैं आपको यह बताने जा रहा हूं कि कैसे आप अपने मोटरोला एज 30 फ्यूजन एंडुड वाइल फोन में आप जो है चार्जिंग साउंड एंड वाइबरेशन सेटिंग को आप जो है डिसेबल कैसे कर सकते हैं यानि कि आफ कैसे कर सकते हैं और यह चार्जिंग साउंड एंड वाइबरेशन का option मिलेगा ठीक है इसके ठीक सामने आपको ये बटन दे रखा है इस बटन को select करने तो ब्लैक कलर में बटन off हो जागा यानि कि आपके charging sound and vibration setting इस तरीके से आपके disable हो जाएगी ठीक है अब मैं आपको ये बता देता हूं कि कैसे ये setting जो होने के बाद काम करेगी आपके mobile phone में ठीक है तो जब भी आप अपने mobile phone के साथ अपने charger को आप connect करेंगे ठीक है तो आपके mobile phone में से कोई भी ना तो sound create होगी नहीं vibration create होगा ठीक है ये setting disable करने से पहले एक sound create करती थी और एक vibration करती थी लेकिन आप आपने setting को off कर दिया है तो इस setting आप जो ना तो कोई sound create करेगी नहीं vibration create करेगी ठीक है तो इस charging sound and vibration setting disable होने के बाद कुछ इस तरीके से काम करेगी आपके Motorola edge 30 fusion android mobile phone में ठीक है अब मैं आपको जो है इस setting को ढूंडने का यानि की charging sound and vibration setting को ढूंडने का एक shortcut तरीका बता देता हूं आपके mobile phone में ठीक है इसके लिए आपको करना है क्या है mobile के setting page open करना है ठीक है setting page में आपको सब से ओपर यह search setting का option नजर आएगा search setting पर select करना है अब यहां पर आपको search बार में type करना है charging sound and vibration ठीक है तो आपको नीचे की साइड यह charging sound and vibration का option show हो जाएगा तो इसे आपको select कर लेना है ठीक है इसे select कर लेंगे तो इससे होगा क्या कि आपको mobile phone आपको directly इस setting page में आपको लेकर आ जाएगा और इस setting को highlight करेगा इस तरीके से तो यह मैंने आपको एक shortcut तरीका भी बता दिया इस setting को ढूंडनेगा आपके mobile phone में